सर यह देखे एक मिनिट मैं आपको कॉल करता हूँ सर यह आपकी बिल्डिंग का नक्षा बना रहे हैं हाई शेक साब का खाना उसका मजदूर खा रहे हैं अब भी मुबाल निकाल के मैं इसकी वीडियो बना लेता हूँ शेक साब अपने काम कर रहे हैं मैं अपने काम निप्टा लेता हूँ यह मजदूर सालन के साथ हाथ खरब करके आखर कर क्या रहा है पूरी वीडियो रिकार्ड कर लेता हूँ फिर शेक साब को दिखाऊंगा शेक साब का कहना काके बहुत मज़ा आगिया अपना काम तो कह रहे हूँ शेक साब को जैसे पता चलेगा वो मजदूर पकड़ा जाएगा मैं बच जाँगा शेक का खाना तो कहा लिया है आई नक्सा निगार पतनी क्या कर रहे है दो गंटे से शेक साब को पकड़ा हुआ है अच्छा कोई नहीं मैं तो जा के अपना काम करता हूँ ठीक है शेक साब मैं मजदूरों को काम समझा देता हूँ आपका काम हो जाएगा ठीक है आप जाओ हैं ये मेरा खाना किसने खाया है मजदूर इदर आओ उई शेक साब बुला रहा है लगता है खाने के लिए कुछ मंगवाया है हाँ हाँ तावला हो रहा है खाने के लिए अभी मेरे हाथ पे इंट मारता था आजा आओ आओ चले जी जी शेक साब हमें बुलाया आपने मुझे सच सच बताओ मेरा खाना तुम दोनों मेंसे किसने खाया है हाई खाना शेक साब मुझे तो नहीं पता किसने खाया है मैंने तो नहीं काया लगता है इसने खाया होगा नहीं नहीं शेक साब मैंने नहीं नहीं खाया विश्य सच बता दो मेरा खाना तुम दोनों में से किसने खाया है वरना तुम दोनों को कड़ी से कड़ी सजा दूँगा और आई तुम दोनों को मजदूरी भी नहीं दूँगा मजदूरी लगते गेम हाथ से जा रही है शेक साब मैं आपको बताता हूँ आपका खाना किसने खाया है आपका खाना इसने खाया है ये देखें इसकी कमीज बे सालन के दाग भी लगे हुए है देखा मेरा शक सही निकला मेरा खाना तुम दोनों में से ही किसी ने खाया है तुमने खाया है ना अब तुम्हारी ये सजा है तुम पूरा हफ़ता मुफ्त में काम करोगे और तुम्हें दिहाडी भी नहीं मिलेगी नहीं नहीं शेक साब मैं बड़ा गरीब आदमी हूँ ये खाना मैंने नहीं खाया मुझे इतनी बड़ी सजा ना दे तुम्हारी जुरत कैसी हुई मेरा खाना खाने का रुके शेक साब आप गलत बंदे को सजा दे रहे इसकी कमीज पर खाने के निशान लगे हुए हैं खाना भी इसी ने खाया और सजा भी इसे ही मिलेगी रुके शेक साब रुके मैं आपको कुछ दिखाता हूँ पता नहीं ये सुसरा क्या दिखा रहा है अब कहीं मैं पहस ना जाओ अच्छा तो ये सारा कारनाम तुम्हारा है पकड़ो इसे